नमस्कार दोस्तों, welcome to GovExamInfo. तो स्वागत है आप सभी का आज के वीडियो में। तो आज हम देखेंगे Uttarakhand Lt के लिए क्लास 11 teaching aptitude की क्लास है। तो इससे पहले 10 क्लासेस आ चुकी हैं, तो जिन लोगों ने नहीं देखा है प्लेलिस्ट में जाइए, वहाँ पर आपको मिल जाएगा और सारी क्लासेस इंपॉर्टेंट है। देखिए ये क्लासेस दोबारा से शुरू कर रहा हूँ काफ़ी समय बाद, क्योंकि अभी कुछ अपडेट सामने आई है जिसमें ये बताया जा रहा है कि अगस्त फर्स्ट वीक में आपके डेट्स यहाँ पर रिलीज़ किए जा सकते हैं और मतलब अगस्त फर्स्ट वीक में आपके एग्ज़ाम डेट्स आ सकते हैं, शुरू हो सकते हैं आपके एग्ज़ाम। और आज मैं देख रहा था तो कुछ ऐसे कटआउट्स यहाँ पर सोशल मीडिया पर देख, देखने को मिले जिसमें ये बताया जा रहा है कि आयोग के सचिव के द्वारा ये बयान जारी किया गया है कि जुलाई 18 तारीख को भी एक डेट फिक्स की गई है उनके द्वारा, और इसके अलावा अगस्त 7 तारीख को, यानी कि अगस्त फर्स्ट वीक में और जुलाई थर्ड वीक में एग्ज़ाम हो सकता है, किसी भी टाइम कोई भी अपडेट आ सकती है। तो अगर हम मान के चलें कि चलो जुलाई में अगर नहीं भी होता है तो अगस्त भी मान के चलें तो भी बहुत ज़्यादा समय नहीं बचा हुआ है। तो अगस्त मान के अगर आप चलते भी हैं तो आपको यहाँ पर प्रिपेयर करना पड़ेगा। तो इस जो तैयारी है आप बनाए रखिए, मेरी तरफ से तो यही सुझाव है, बाकी आपकी मर्ज़ी है। लेकिन आज से हम दोबारा से स्टार्ट कर रहे हैं ताकि जो यहाँ पर teaching aptitude के क्वेश्चन है वो आपके एटलीस्ट कवर होते रहें एग्ज़ाम तक, और आने वाले समय में और भी क्लासेस आती रहेंगी समय समय पर। तो चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो और देखते हैं आज के क्वेश्चन। उससे पहले जो लोग Telegram से नहीं जुड़े हैं या फिर जो पहली बार इस चैनल पर आए हैं वो चैनल को सबसे पहले तो सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को भी प्रेस करके रखें अपडेट्स के लिए। तो और इसके अलावा जो आपका ग्रुप है Telegram का वो है GovExamInfo, same as channel name, तो लिंक उसका डिस्क्रिप्शन में दिया गया है, वहाँ पर जाकर आप ज्वाइन कर सकते हैं। तो चलिए देखते हैं आज के क्वेश्चन। सारे क्वेश्चन आपको अटैम्प्ट भी करने हैं, देखना है जो आपने तैयारी की है उसके अनुसार कितने क्वेश्चन आप कर पाएँ। तो चलिए शुरू करते हैं, देखते हैं आज का पहला क्वेश्चन। तो ये रहा आज का पहला क्वेश्चन और सारे क्वेश्चन के आंसर आप कमेंट करके बता सकते हैं या फिर गेस भी कर सकते हैं। और हाँ, वीडियो को लाइक जरूर कर दीजिएगा। तो पहला क्वेश्चन है आपके लिए, in progressive classroom setup the teacher facilitates learning by providing an environment that, यानी कि जो प्रगतिशील कक्षा व्यवस्था है इसमें शिक्षक एक ऐसे वातावरण को उपलब्ध कराकर अधिगम को सुगम बनाता है जो कि पहला ऑप्शन है समावेशन को हतोत्साहित करता है, दूसरा है आवृत्ति को बढ़ावा देता है, यानी कि रिपीटेड कर देता है एजुकेशन को या जो भी है सब्जेक्ट तो उसको आवृत्ति को बढ़ावा देता है, या फिर खोज को प्रोत्साहन देता है। ऑप्शन डी है नियामक है, यानी कि रिस्ट्रिक्टिव है। तो इनमें से कौन सा ऑप्शन है किसी प्रगतिशील कक्षा के लिए ताकि वो अधिगम को सुगम बना सके या फिर बनाता है। प्रोग्रेसिव क्लास की बात की गई है तो सबसे पहले चीज़ इसमें क्या होगा, इसमें लर्निंग बाय डूइंग होगा, ठीक। तो आप देखिए इसमें चारों में से कौन सा इसका राइट आंसर होगा। तो देखिए लर्निंग बाय डूइंग यानी कि प्रोग्रेसिव क्लासरूम में लर्निंग बाय डूइंग होता है तो खोज को प्रोत्साहन देता है, तभी वो अधिगम को सुगम बना सकता है। क्वेश्चन के अकॉर्डिंग सी इसका बिल्कुल सही आंसर है, खोज को प्रोत्साहन देता है, प्रमोट्स डिस्कवरी। तो सी जिन्होंने गैस करा है बिल्कुल सही है। इसके बाद अगला क्वेश्चन देखते हैं।
तो नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, इसमें पूछा गया है कि Howard Gardner theory of multiple intelligence M I suggest that. तो जो बहुबुद्धि सिद्धांत है हॉवर्ड गार्डनर का, उसके अनुसार क्या सुझाता है ये, ये आपको बताना है। तो इसमें पहला वो ऑप्शन है, शिक्षक को चाहिए कि जो सब्जेक्ट मैटर है, विषय वस्तु है, उसको अल्टरनेटिव मेथड से, वैकल्पिक विधियों से पढ़ाने के लिए जो एमआई की रूपरेखा है के तहत इसको ग्रहण करें। कहने का मतलब यह है कि जो सब्जेक्ट मैटर है उसको अल्टरनेटिव विधियों से पढ़ाए, ये सजेस्ट करता है मल्टीपल इंटेलिजेंस, या फिर क्षमता भाग्य और एक अवधि के भीतर नहीं बदलती है। सी है, हर बच्चे को प्रत्येक विषय आठ भिन्न तरीकों से पढ़ाया जाना चाहिए ताकि सभी बुद्धियाँ विकसित हों, या फिर बुद्धि को केवल बुद्धिलब्धि यानी कि आईक्यू परीक्षा से ही निर्धारित किया जा सकता है। तो इसका राइट आंसर ऑप्शन है, यानी कि शिक्षक को चाहिए कि सब्जेक्ट मैटर के अनुसार अल्टरनेटिव तरीकों से पढ़ाया जाए और ये होना चाहिए बच्चों के इंटरेस्ट के अकॉर्डिंग। तो यही है एमआई जो सजेस्ट करता है, जो शिक्षक है उसको सब्जेक्ट मैटर के अनुसार अल्टरनेटिव वेज का इस्तेमाल करना चाहिए बच्चों को पढ़ाने के लिए। तो ऑप्शन है इसका बिल्कुल सही आंसर है। तो जिन्होंने ये गेस करा है बिल्कुल सही है। इसके बाद अगला क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, यहाँ पर एक स्टेटमेंट दिया गया है और इसके अकॉर्डिंग चार ऑप्शन दिए गए हैं और इनमें से सबसे सही कौन सा है ये आपको चूज़ करना है। तो स्टेटमेंट ये है कि a five year old girl talk to herself while trying to fold a T shirt while which of the following statement is correct in the context of the behaviour displayed by the girl. यानी कि एक पाँच साल की लड़की है जो टी शर्ट फोल्ड करते हुए अपने आप से बात करती हैं और इस कॉन्टेक्स्ट में इनमें से ये जो चार ऑप्शन दिए गए हैं कौन सा स्टेटमेंट सही है ये पूछा गया है। इस व्यवहार में ये जो व्यवहार प्रदर्शित किया जा रहा है लड़की द्वारा टी शर्ट फोल्ड फोल्ड करते समय बात करती हैं तो अपने आप से, तो ये कौन सा इसमें राइट आंसर होगा ये आपको बताना है। तो चार ऑप्शन आप देख सकते हैं, तो इन चारों में से कौन सा करेक्ट है आपको बताना है। पहला ऑप्शन देखिए, इसमें बताया गया है कि जीन पियाजे इसकी व्याख्या सामाजिक अन्योन क्रिया के रूप में करेगा और जो वाइगोत्स्की है इसे खोजबीन मांगेगा। दूसरा है यहाँ पर जीन पियाजे और वाइगोत्स्की इसकी व्याख्या बच्चे द्वारा अपनी माँ के अनुकरण के रूप में करेगा। तो क्या ये सही है? बच्चा अपने आप से बात कर रहा है कोई काम करते वक्त या टी शर्ट फोल्ड करते वक्त जो दिया गया है, तो ये क्या अपनी माँ के अनुकरण के रूप में करेगा? इसके अलावा थर्ड ऑप्शन है जीन पियाजे और वाइगोत्स्की व्याख्या बच्चे के विचारों के अहं केंद्रित प्रकृति के रूप में करेंगे, या फिर डी जीन पियाजे इसे अहं केंद्रित भाषा कहेगा और वाइगोत्स्की इसकी व्याख्या बच्चे के द्वारा निजी भाषा से अपनी क्रियाओं को निर्मित करने के प्रयासों के रूप में करेगा। तो डी इसका राइट आंसर है, जिन्होंने डी गेस किया बिल्कुल सही है। तो जीन पियाजे would explain this as a egocentric speech और वाइगोत्स्की की बात करें तो would explain this as the child attempt to regulate her action. तो ऑप्शन डी अगर आपने गेस किया तो बिल्कुल सही है। इसके बाद अगला क्वेश्चन देखिए।
नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, as a teacher who firmly believes in social constructive theory of Lev Vygotsky, which of the following method would you prefer to assign your student? Vygotsky के समाज संरचना सिद्धांत में दृढ़ विश्वास रखने वाले शिक्षक के नाते आप अपने बच्चों के आकलन के लिए निम्नलिखित में से किस विधि को वरीयता देंगे? तो ये कुछ ऑप्शन दिए गए हैं, इनमें से आपका आंसर क्या है आपको बताना है। तो देखिए, तथ्यों पर आधारित प्रत्यास्मरण के प्रश्न यानी कि फैक्ट बेस्ड रिकॉल क्वेश्चन, या फिर वस्तुपरक बहुविकल्पीय प्रकार के प्रश्न, या फिर सहयोगी प्रोजेक्ट, या फिर मानवीकृत परीक्षण। तो समाज संरचना सिद्धांत में जो वाइगोत्स्की का एक सिद्धांत है, इसके, इसमें जो बिलीव करते हैं टीचर्स, उसके नाते आप बच्चों के आकलन के लिए कौन सी विधि को वरीयता देंगे? तो समाज संरचना सिद्धांत की बात की गई है, यानी कि सोशल कंस्ट्रक्टिव थ्योरी। तो सोशल यानी कि इसमें कोलैबोरेटिव प्रोजेक्ट यानी कि सहयोगी प्रोजेक्ट, ये बिल्कुल सही आंसर है। तो सी अगर आपने गैस किया है तो सही आंसर है आपका, तो सी इसका करेक्ट आंसर है। चलिए आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन देखते हैं। इसके बाद अगला क्वेश्चन देखिए, इसमें पूछा गया है कि to cater to individual differences in his classroom a teacher should, अपनी कक्षा की व्यक्ति वैयक्तिक भिन्नताओं से निपटने के लिए शिक्षक को चाहिए। तो जो इंडिविजुअल डिफरेंसेस हैं इसको टैकल करने के लिए शिक्षक को क्या करना चाहिए अपनी क्लास में, यानी कि बच्चों के बीच इंडिविजुअल डिफरेंसेस हैं उसके लिए। तो ऑप्शंस है, बच्चों से बातचीत करें और उनके दृष्टिकोण को महत्व दें, विद्यार्थियों के लिए कठोर नियमों को लागू करें, शिक्षक और आकलन के समान और मानक तरीके हों, बच्चों को उनके अंकों के आधार पर अलग कर उनको नामित करें। तो आपने गेस कर लिया होगा, ज़्यादा डिफिकल्ट क्वेश्चन नहीं है। इंडिविजुअल डिफरेंसेस में सबसे बेस्ट तरीका है कि बच्चों से बातचीत करें और उनके दृष्टिकोण को महत्व दे, उनका जो थॉट प्रोसेस है वो क्या सोचते हैं। तो हर, हर एक इंडिविजुअल स्टूडेंट का जो इंडिविजुअल डिफरेंसेस हैं वो उसके अकॉर्डिंग ऑप्शन ए इसका राइट आंसर है। तो बच्चों से बातचीत करें और उनके दृष्टिकोण को महत्व दें, engage in a dialogue with student and value their perspective. तो ए इसका करेक्ट आंसर है। इसके बाद अगला क्वेश्चन देखिए, नेक्स्ट क्वेश्चन है, आकलन उद्देश्यपूर्ण होता है यदि किस लिए ये केवल एक बार वर्ष के अंत में हो तभी ये पर्पसफुल है, या फिर विद्यार्थियों की उपलब्धियों में अंतर करने के लिए तुलनात्मक मूल्यांकन किए जाएं। सी है, इसमें इससे विद्यार्थियों में भय और तनाव का संचार हो, इसलिए ये पर्पसफुल है असाइनमेंट असेसमेंट, या फिर इससे विद्यार्थियों और शिक्षकों की विद्यार्थियों और शिक्षकों को फीडबैक प्राप्त होता है। तो जाहिर सी बात है असेसमेंट पर्पसफुल क्यों है, क्योंकि इससे फीडबैक प्राप्त होता है शिक्षकों को और विद्यार्थियों को भी। तो डी इसका करेक्ट आंसर होगा।
ठीक है, तो डी करेक्ट है, जिन्होंने गेस करा है बिल्कुल सही है। चलिए आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन देखते हैं। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, इसमें पूछा गया है कि according to N C F two thousand five the role of a teacher has to be, किस तरह का रोल यहाँ पर बताया गया है 2005 के अनुसार जो आपका राष्ट्रीय पाठ्यचर्या है, तो इसके अनुसार अनुमति परक यानी कि परमिसिव होना चाहिए, सुविधादाता यानी कि फैसिलिटेटिव, सत्तावादी यानी कि ऑथोरिटेटिव, या फिर अधिनायक यानी कि डिक्टोरियल। तो इसमें कौन सा इसका राइट आंसर है? तो आपने पढ़ा होगा तो आपको मालूम होगा सुविधादाता यानी कि फैसिलिटेटिव। तो इस तरह से शिक्षक की भूमिका होगी या होनी चाहिए, ये बताया गया था 2005 के अनुसार, दो हज़ार राष्ट्रीय पाठ्यचर्या 2005 के अनुसार। यानी कि जो फैसिलिटीज़ हैं अगर स्टूडेंट को अच्छी मिलती है, चाहे वो टीचर की तरफ से हो या जनरल एनवायरनमेंट जो है, तो अगर वो अच्छा मिलता है तो जो स्टूडेंट है वो ग्रो कर पाएगा। और टीचर की बात करें तो फैसिलिटेटिव के रूप में काम करेगा, यानी कि सुविधादाता के रूप में काम करेगा स्टूडेंट के लिए। तो बी इसका करेक्ट आंसर है अकॉर्डिंग टू राष्ट्रीय पाठ्यचर्या 2005। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन इसमें पूछा गया है कि अनुसंधान सुझाते हैं कि एक विविध कक्षा में, यानी कि जो डाइवर्स क्लासरूम है, इसमें अपने विद्यार्थियों से शिक्षिका की अपेक्षाएं विद्यार्थियों के अधिगम के साथ, ऑप्शन ए है विद्यार्थियों के अधिगम के साथ संबंधित नहीं मानी जा, जानी चाहिए, पहला ऑप्शन है। दूसरा है विद्यार्थियों के अधिगम पर कोई प्रभाव नहीं छोड़ती हैं। तीसरा है विद्यार्थियों के अधिगम पर महत्वपूर्ण प्रभाव छोड़ती है, या फिर विद्यार्थियों के अधिगम का एकमात्र निर्धारक होती है। तो इसमें से कौन सा इसका राइट आंसर होगा ये आपको बताना है। तो ये होगा आपका have a significant significant impact on, यानी कि विद्यार्थियों के अधिगम पर महत्वपूर्ण प्रभाव डालती है। और ये रिसर्च जो सजेस्ट करते हैं उसके अकॉर्डिंग ये पूछा गया क्वेश्चन में कि एक डाइवर्स क्लासरूम में अपने विद्यार्थियों से शिक्षिका की अपेक्षाएं विद्यार्थियों के अधिगम पर महत्वपूर्ण प्रभाव छोड़ती हैं, यानी कि एक सिग्निफिकेंट इम्पैक्ट होता है। तो सी इसका करेक्ट आंसर है। इसके बाद अगला क्वेश्चन देखते हैं। इसके बाद अगला क्वेश्चन देखिए, inclusion of children with special need, विशेष आवश्यकताओं वाले बच्चों को शामिल करना, कौन सा ऑप्शन इसमें सही होगा? विद्यालयों पर भार बढ़ा देगा क्या? बी है शिक्षण के प्रति दृष्टिकोण, विषय वस्तु और धारणा को धारणा परिवर्तन की अपेक्षा रखता है। सी एक काल्पनिक लक्ष्य है, यानी कि ये नहीं किया जा सकता है, जो स्पेशल नीड वाले चिल्ड्रंस है उनको इंक्लूज उनका इंक्लूजन नहीं किया जा सकता है। या फिर डी इनमें अक्षमता ना हो उन बच्चों के लिए जिनमें अक्षमता ना हो, यानी कि जो नॉर्मल हैं, यानी कि स्पेशल नीड्स वाले नहीं हैं, उनके लिए हानिकारक है। क्या ये सही है? तो इसमें से जो करेक्ट आंसर है, अगर आपने गेस किया हो तो बी सही है बिल्कुल। शिक्षण के प्रति दृष्टिकोण, विषय वस्तु और धारणा परिवर्तन की अपेक्षा रखता है। Inclusion of children with special need requires a change to in attitude, content and approach to teaching. तो बी इसका करेक्ट आंसर है। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, a teacher can enhance effective learning by in her elementary classroom by, यानी कि जो प्राथमिक कक्षा है उसमें शिक्षक अधिगम को प्रभावी कैसे बढ़ा सकता है, ऐसे बढ़ा कैसे सकता है प्रभावी बनाने के लिए अधिगम को। तो ऑप्शन है अपने शिक्षार्थियों में प्रतियोगिता का प्रोत्साहन देकर, यानी कि कंपटीशन को लेकर इनकरेज करके, या फिर विषय वस्तु को विद्यार्थियों के जीवन के साथ संबंधित करके, रिलेट करके, या फिर अधिगम में छोटी-छोटी उपलब्धियों के लिए पुरस्कार देकर, या फिर ड्रिल और अभ्यास कराकर। तो इफेक्टिव बात की गई है, अधिगम को इफेक्टिव बनाने की बात की गई है, इसे कैसे बढ़ाया जा सकता है, और एलिमेंट्री क्लास की बात की गई है। तो ये होगा आपका विषय वस्तु को विद्यार्थियों के जीवन के साथ संबंधित करके, यानी कि बच्चों के जीवन के साथ, लाइफ के साथ उसे रिलेट करेंगे तो ये एक इफेक्टिव तरीका होगा अधिगम को बढ़ाने का, उसे प्रभावी बनाने का। तो बी अगर आपने गैस किया है तो बिल्कुल सही है। चलिए आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन देखते हैं। तो आज के लिए आखिरी क्वेश्चन है, इसमें हम देखते हैं क्या पूछा गया है। इसमें पूछा गया है कि which of the following statements about children are correct. तो इसमें आपको देखना है ऑप्शंस और उसके अकॉर्डिंग इन चारों में से आपको बताना है कि कौन सा राइट होगा। तो क्वेश्चन में ये पूछा गया है कि कौन सा करेक्ट है। तो पहला ऑप्शन है childrens are passive recipient of knowledge. Hindi वालों के लिए बता दूं, इसका मतलब है बच्चे जानकारी के निष्क्रिय प्राप्त करता है। बी ऑप्शन है childrens, children are problem solvers. तीसरा है चिल्ड्रंस आर साइंटिफिक इन्वेस्टिगेटर, और डी है children are active explorers, explorers and explorers the environment. Childrens are active explorers the environment, इसका मतलब है बच्चे पर्यावरण के सक्रिय अन्वेषक हैं। तो ये चार ऑप्शन देख लीजिए हिंदी वालों के लिए। तो इनमें से कौन सा स्टेटमेंट सही है या फिर कितने सही हैं बच्चों के संबंध में। तो देखिए पहला ऑप्शन आप देख पा रहे होंगे, इसमें कहा गया है कि बच्चे जानकारी के एक निष्क्रिय प्राप्त करते हैं, तो ये बिल्कुल भी सही नहीं है। बच्चे जानकारी के निष्क्रिय प्राप्तकर्ता नहीं है। बाकी तीनों ऑप्शन सही हैं। बच्चे समस्या समाधान करता होते हैं, बिल्कुल होते हैं। वैज्ञानिक शोधकर्ता बच्चे होते हैं। बच्चे पर्यावरण के सक्रिय अन्वेषक हैं, ये भी सही है। तो इसमें से कौन सा ऑप्शन सही होगा? तो देखिए फोर्थ ऑप्शन में बी, सी और डी दिया गया, तो यही इसका राइट आंसर होगा। और इस तरह के क्वेश्चन आपके पूछे जा सकते हैं, तो ये सारे क्वेश्चन आपको अटैम्प्ट करने आने चाहिए। तो बी, सी और डी ये तीनों ही सही हैं बच्चे के संबंध में। तो डी अगर आपने गैस किया या फिर फोर्थ ऑप्शन आपने गैस किया तो बिल्कुल सही है। तो बस आज के लिए इतना ही। उम्मीद करता हूँ वीडियो आपकी अच्छी लगी हो। वीडियो को लाइक जरूर करके जाएं और चैनल को जिन लोगों ने सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लें, और जो बेल आइकन होता है उसको प्रेस करके ऑल का सेक्शन आप जरूर चूज़ कर लें ताकि अपडेट्स आपको टाइम टू टाइम मिलती रहें। तो बस आज के इतना ही, तब तक के लिए धन्यवाद। स्टे होम, स्टे सेफ और प्रिपेयर करते रहिए।